इसे आप ये मेथी का प्रॉंठा उठाएंगे इसकी परते खुलने लग जाएंगी आज मैं आपके लिए लिखे हैं मेथी के बहुती बड़िया प्रॉंठे अगर आप इसको सफर में लेकर जाएंगे तो ये उस टाइम भी इतने ही सॉफ्ट रहेंगे हेलो दोस्तो मैं हूँ आपका दोस्त हैरी और आज मैं आपके लिए लेकर आए हूं मेथी के बहुती बड़िया परॉंठे आए देखते हैं ये किस तरही से बनाया जाता हम एक बाउल में आटा डालेंगे बेसन डालेंगे इसमें आधा चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे एक चम्मच काली मिर्ची खरी मिर्ची अजवाइन को हातों की मदद से करश कर लिया है आधा चम्मच लाल मिर्ची हम इनको अच्छी तरीके से मिक्स कर लेंगे अब हम एक कड़ाई लेंगे उसमें एक चम्मच तेल का डालेंगे जब तेल हमारा गरम हो जाएगा तो हमें उसी टाइम जीरा डालना है जब जीरा पक जाएगा तब हमको उसी टाइम मेथी डालनी है और इनको अच्छी तरह से दो से तीन मिनट के लिए भूनना है क्योंकि कई लोग बोलते हैं कि मेथी कड़वी होती है जब आप इस तरीके से बनाऊगे तो आपको मेथी कड़वी नहीं लगेगी अब हम इसका एक डो त्यार करेंगे अज़ा चम्मच लाल मिर्ची अरी कटा हुआ अद्रग डालेंगे दो चम्मच मलाई के डालेंगे उनको मिक्स करेंगे जो मेथी हमने बुनी थी वह भी अज़र डाल देंगे फिर इसको अच्छी तरी से मेश करेंगे इसको अच्छी तरी के से आटे में गुन देंगे कि अब हम इसंने नमक डालेंगे हमने मलाई इस लिए डाली है ताकि हमारे प्रॉंटे खस्ता बने यही प्रॉंटे खस्ता बनाने का सीक्रेट है आनी हमको हिसाब से ही डालना है इनको डो जादा सक्त नहीं करना है ना ही जादा डीला करना है यह देखिए हमारा डो बनकर अब त्यार है अब हम इसको पांच से दस मिनट के लिए रेश्ट पे रख देंगे अब हम एक रोलिंग बोर्ड लेंगे उसमें एक लोई रखेंगे लोई को सुके आटे में लगा लेंगे और अब हम बेलेंगे हमको परांटे को जादा मोटा नहीं बेलना है अब हम इस पे देशी घीर लगाएंगे और इसको इस तरीके से फोल्ड करेंगे और इस फोल्ड के उपर भी हमको देशी घीर लगाना है और इसको अब हम इस तरीके से फोल्ड कर देंगे हमने इसको ट्राइंगल शेप में बेला है हमको इसको ज्यादा पतला नहीं बेलना है हमने लोहे का तवा लिया है अब जो प्राइठा हमने बेला है वो इसके उपर डालेंगे जब प्राइठा हमारे एक तरफ से सिख जाएगा तब हम इसको दूसरी तरफ से सिखाएंगे अब हम इसको पल्टेंगे और दूसरी तरफ से गी लगाएंगे गैस को हमको अब मीडियम कर देना है ये देखिए इसकी परते कैसे खुल रही है ये देखिए अब हमारा प्राइठा बनकर अब त्यार है इस तरीके से हम बाकी आटे के भी प्राइठे बना लेंगे अगर आप इस तरीके से प्राइठा बनाते हैं तो आपके ये प्रॉंठे दो दिन तक भी सॉफ्ट रहेंगे अगर आपको ये मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सबस्क्राइब जरूर करें और मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं आपको ये रेसिपी कैसी लगी झाल सकते हैं प्रॉंग झाल सबस्क्राइब जरूर का लुब जरूर क कर दो आपको ये जरूर नहीं